Hi guys, welcome to YouTube channel get goal online. So guys, बात करने जा रहे हैं हम CTET 2021 की, और आज इसमें बात करेंगे सीडीपी के क्वेश्चनों की, और मोस्टली थर्टी क्वेश्चन हैं थर्ड सीडीपी में, तो इसके बारे में बात करेंगे क्योंकि इकतीस जनवरी को पेपर अब हाल ही में हुआ है, अभी कुछ देर पहले। तो इसके आंसर देखेंगे कौन कौन से आंसर सही है सीडीपी के। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि जीन पियाजे अपनी संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में संज्ञानात्मक संरचनाओं को खाली स्थान में के रूप में वर्णित है, तो स्कीमा या मनोबंध इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में पूर्व संक्रियात्मक व्यवस्था अवस्था में विकास का मुख्य गुण क्या होता है? तो जो इसका जो राइट आंसर रहेगा, उसका राइट आंसर रहेगा सेकंड वाला, फर्स्ट वाला, विचार सोच में केंद्रीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा विकास बहुआयामी होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है फोर्थ वाला, लेव वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य अधिगम प्रक्रिया में खाली स्थान के महत्व पर जोर देता है, तो ये सांस्कृतिक उपकरणों के महत्व पर जोर देता है वाइगोत्स्की का। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है फाइव, एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत भिन्नताओं को किस प्रकार देना चाहिए? तो इसका जो राइट आंसर है वो राइट आंसर है अध्यापक अधिगम प्रक्रिया में परियोजना के महत्वपूर्ण, ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि एक समावेशी कक्षा में खाली स्थान पर जोर होना चाहिए, तो वो जोर होना चाहिए हर बच्चे के सामर्थ्य के अधिगम करने के लिए अवसर प्रदान होना चाहिए, मतलब प्रत्येक बच्चा को सीखने का मौका मिलना चाहिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है सातवां, दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 के अनुसार निम्न में से किस शब्दावली का प्रयोग उपयुक्त है? तो छात्र जिसे शारीरिक दिव्यांगता है, छात्र जिसमें शारीरिक विकलांगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन्म से किशोरावस्था तक बच्चों में विकास किस क्रम में होता है? तो साम्याधिक, मूर्त और अमूर्त के क्रम में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सृजनात्मक की पहचान का प्रमुख लक्षण क्या है? सृजनात्मक का तो अपसारी चिंतन जो है इसका जो राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विविध पृष्ठभूमियों के अधिगम अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को तो विविध विन्यासों से उदाहरण उदाहरण लेने चाहिए, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जा सकता है? तो समरूपों के इस्तेमाल को बढ़ावा देकर किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों की ज़रूरतों को संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को क्या करना चाहिए? तो शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग करना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है शर्मिंदगी, तो शर्मिंदगी का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम होता है, तो संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक अध्यापिका को दिए गए किसी कार्य कलाप में छात्रों की विभिन्न त्रुटियों का विश्लेषण करना चाहिए, तो त्रुटियों की समझ अध्यापन अधिगम प्रक्रिया के लिए महत्व अर्थपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अधिगम की अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखना रखा जा सकता है, तो प्रवीणता अभिमुखी लक्षणों पर जोर देकर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है अधिगम की सर्वोच्च अवस्था कौन सी होती है, तो संतुलित उत्तेजना, कोई भय नहीं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो अधिगम का संरचनात्मक विचार या सुझाव देता है कि संज्ञान की संरचना में, तो ये इसका राइट आंसर है बच्चे सक्रिय भूमिका निभाते हैं, सेकंड वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है अधिगम के लिए निम्न में से कौन सी धारणा उपयुक्त है, तो ये योग्यता क्या है, उपयुक्त है, योग्यता सुधार्य है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है निम्न में से कौन सी परिपाटी विद्यार्थियों में संकल्पनात्मक समझ में बढ़ोतरी करने में सहायक है, तो अन्वेषण और सम्मान है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बच्चों को सीखने में कठिनाइयाँ होती हैं जबकि, तो इसका राइट आंसर है सूचना अलग अलग टुकड़ों में प्रस्तुत की जाएं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि मूल्यांकन पद्धति का लक्ष्य होना चाहिए, मतलब मूल्यांकन पद्धति, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो विद्यार्थियों की ज़रूरत एवं आवश्यकताओं की पहचान के लिए पहचान करना है, इसका राइट आंसर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बच्चों के विकास की व्यक्तिगत भिन्नताओं को किस पर प्रतिरूपित किया जा सकता है, तो ये किया जा सकता है आनुवंशिकता एवं पर्यावरण की पारस्परिकता पर। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है एक कार्य के दौरान साइना स्वयं से बात कर रही है कि वह कार्य पर किस प्रकार प्रगति कर सकती है। लेव वाइगोत्स्की के भाषा और चिंतन सोच के बारे में दिए गए विचारों के अनुसार इस प्रकार का व्यक्तिगत वाक क्या दर्शाता है, तो ये व्यक्तिगत बात दर्शाता है स्वनियमन, क्योंकि स्वयं से बात करना, स्वनियमन, स्वनिर्मित विचार उत्पन्न करना, ये चीज़ कहलाती है। तो ये आत्मा केंद्रित मनोविज्ञान, विकास संज्ञानात्मक परिपक्वता, ये तीनों के तीनों क्या हो गए, गलत हो गए। राइट आंसर क्या है, स्वनियमन। और नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है एक प्रगतिशील कक्षा में, तो इसका राइट आंसर है ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने चाहिए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा मौके मिलेंगे तो बच्चा अच्छे से प्रगति कर सकता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो आपका है छब्बीस, एक गतिविधि के दौरान छात्रों को संघर्ष करते देख एक अध्यापिका बच्चों को संकेत और इशारे जैसे क्या, क्यों, कैसे प्रदान करने का फैसला लेती है। लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार अध्यापिका की यह योजना क्या है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है अधिगम के लिए पार आधारभूत संरचना का काम करेगी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, एक खेल क्रिया के दौरान चोट लगने पर रोहन रोने लगा। यह देखकर उसके पिता ने कहा, लड़कियों की तरह व्यवहार ना करो, लड़के रोते नहीं हैं। पिता का यह कथन किसको दर्शाता है? तो ये तो आपको सभी लोगों को पता ही है कि लैंगिक रूढ़िवादिता को दर्शाता है। जैसे कि पिछले टाइम पर लैंगिक मतभेद थे तो आज की डेट में वो कम हो रहे हैं, नई शिक्षा नीति में बिल्कुल भी कम हो गया है। तो ये सारी चीज़ें है, इसका तो राइट आंसर क्लियर ही था। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, बहुबुद्धि का सिद्धांत जोर देता है। तो बहुबुद्धि का सिद्धांत किस पर देता है? बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाओं पर जोर देता है। तो मतलब विभिन्न दशाओं में भी बुद्धिमत्ता होनी चाहिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार किसी कार्य को इसलिए करना क्योंकि दूसरे से स्वीकृ-, स्वीकृति देते हैं, नैतिक विकास के चरण को दर्शाता है। तो ये क्या है? प्रथागत चरण को दर्शाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, बच्चों के समाजीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें से कथन सही है लास्ट वाला, विद्यालय समाजीकरण का एक द्वितीयक कारक है और परिवार समाजीकरण का एक पृथक कारक है। It's a right answer. So guys, video को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा और आने वाले टाइम में जल्द ही हम लोग पूरा पेपर का सॉल्यूशन लेके आने वाले हैं अपने चैनल पर, तो बने रहिए चैनल पर और चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि आपको आने वाले सभी पेपरों का या सभी पार्ट्स का आप लोगों को सॉल्यूशन मिल पाए। और जैसे ही सेकंड पेपर होगा सी टेट का, तो सेकंड पेपर के भी आंसर आप लोगों को मिल जाएंगे। सो गाइस, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।